सुप्रभात बच्चों, आज मैं आपको Mere Ram ka Mukut Bheeg Raha Hai नामक निबंध पढ़ाने जा रही हूँ, जिसके रचयिता विद्या निवास मिश्र जी हैं। तो यह एक ललित निबंध है जहाँ पर लेखक जो है उनका मन महीनों से व्याकुल था। कोई कोई खास वजह नहीं थी, पर महीनों से क्या है उनका मन विभिन्न कारण से व्याकुल था। तो एक बार की बात है, उनके घर मेहमान लड़की आई हुई थी और पुत्र कहते हैं कि उन्हें संगीत का कार्यक्रम सुनने जाना है। तो पिताजी कहते हैं ठीक है, संगीत का कार्यक्रम अवश्य सुनने जाओ, पर दस बजे तक लौट आना। तो वे लोग नौ बजे के निकले हुए थे। अब किसी कारणवश उन्हें लेटने में देरी हो गई। तो अब जब बच्चे नहीं लौट रहे थे तब उनका मन बिल्कुल उद्विग्न हो उठता है, व्याकुल हो उठता है। उनके मन में दुश्चिंता आने लगती है कि आखिर उनका पुत्र और मेहमान लड़की क्यों नहीं लौटे। तो इस प्रकार उन्हें तब क्या है अपनी पुरानी बातें याद आ जाती है। तब उन्हें क्या है आ, आ, जो जब आ, छोटे थे वे विदेश में पढ़ने जाते थे तब उनकी दादी नानी व्याकुल हो जाती थी और गीत गाया करती थी। जाति पर जो गेहूँ या चावल पीसते वक्त क्या है एक लोक गीत गाया करती थी। आ, Mere Ram का भीजे मुकुटवा, लक्ष्मण का पटुकवा, आ, सीता का सिंदूरवा। तो ये गीत का अर्थ उन्हें समझ में या दर्द जो है उन्हें समझ में नहीं आता था, पर हमें अभी जो है उसका दर्द उन्हें समझ में आता है। मतलब ये सोचते हैं कि देखो जिनके माँ जिनके संतान विदेश में जाते हैं या बिछुड़ जाते हैं उनके माता पिता का क्या हाल होता होगा। उसी को लेकर वे यह कहानी रचते हैं, Mere Ram ka Mukut Bheeg Raha Hai. तो यहाँ पर मेहमान लेखक के साथ, लेखक के पुत्र के साथ एक मेहमान लड़की है, उसी को लेकर वे ज्यादा चिंतित है, क्योंकि आजकल का जो वातावरण है, आजकल की जो अवस्था है वह ठीक नहीं है। वे सोचते हैं कि एक तो मेहमान लड़की है, अगर कुछ हो ना जाए तो वह ना घर की रहेगी ना घाट की। यद्यपि मेहमान लड़की पढ़ी लिखी है, वह कॉलेज की अध्यापिका है, विश्वविद्यालय में पढ़ाती है, उनका बेटा भी जो है काफी बड़ा है, संकट मोचन की किताब लिखता है, पुस्तकें लिखता है, पर फिर भी बच्चे ये बड़े हैं, फिर भी उनको लेकर वह व्याकुल हो जाते हैं। इसी चिंता में वे सोचते हैं कि बच्चे जो हैं वे माता पिता के जो जो चिंता करते हैं वह लेकर बिल्कुल भी नहीं सोचते। भावी जो संकट आने वाला है, उसको लेकर माता पिता बहुत ही व्याकुल हो जाते हैं। संतान के लिए हमेशा व्याकुल रहते हैं और बच्चे जो हैं इस व्याकुलता को बिल्कुल समझ नहीं पाते जब तक वे उस स्थिति में नहीं पहुँचते हैं। तो यहाँ पर देखो, यही सोचते वे तो अपने पत्नी को समझाते हैं, समझा बुझाकर कि हाँ भाई बेटे लोग गए हैं, बारिश हो रही है, लौट ही आएँगे, या तो संगीत में मन लग गया होगा। पत्नी तो सो जाती है पर उन्हें नींद नहीं आती। वे कुर्सी लेकर क्या करते हैं, बरामदे में बैठ जाते हैं। बैठे बैठे वे पुत्र का और मेहमान लड़की का इंतजार करते हैं। बारिश भी थम जाती है, रात का बारह बज जाता है, मगर फिर भी वे नहीं लौटते। और तब वे सोचते हैं कि जब राम जी को वनवास हुआ था तो उनके साथ लक्ष्मण जी गए थे, सीता मैया भी गई थी, तो उस समय कौशल्या का क्या हाल हुआ होगा, वे अपने पुत्र को लेकर कितने चिंतित थे। तो चौदह वर्ष वर्ष का वनवास, तो ऐसे ही कौशल्या यहाँ पर माता लोगों के प्रति का प्रतीक है। मतलब जितने भी माता पिता हैं, वे लोग जिनके संतान दूर रहते हैं, उनके मन में कितन क्या व्याकुलता चलती है, उसी को लेकर लेखक लिखते हैं। तो यहाँ पर देखो, अंत में जो है बच्चे तो लौट आते हैं, रात के मतलब लोग लौटते लौटते सुबह हो जाता है, सुबह के चार बजे लौटते हैं, मगर उनका मन फिर भी क्या है, वहीं राम पर बसा हुआ होता है। वे सोचते हैं कि राम जी चौदह वर्ष वनवास में रहे, मगर सीता को तो फिर से पुनर्वनवास करना पड़ा था, फिर से उन्हें निर्वासित किया गया था। राजा तो क्या है, राम तो लौट आए, मगर क्या है, सीता जो है उन्हें फिर से अयोध्या लौटने के बाद भी क्या है, उन्हें निर्वासित किया गया। तो उनका मन जो है कहाँ बसा हुआ था, राम राम जी के वन यात्रा में डूबा हुआ था। तो यही है कहानी का सारांश। तो अब आप लोग कहानी आप लोग खोलिए, Mere Ram ka Mukut Bheeg Raha Hai। तो मैं शुरुआत करती हूँ, फर्स्ट पैराग्राफ आप लोग खोलिएगा। मेरी जो किस किताब है वह पुरानी है, आप लोग देख लीजिए। आपका फर्स्ट चैप्टर है Mere Ram ka Mukut Bheeg Raha Hai। यह एक ललित निबंध है विद्यानिवास मिश्र द्वारा। देखो, महीनों से मन बेहद बेहद उदास है। तो लेखक का मन यहाँ पर, मतलब विद्यानिवास मिश्र जी का मन काफी क्या है, उदास है। उदासी की कोई खास वजह नहीं है। कभी कभी देखना हमारा मन उदास हो जाता है, तो उदासी की, की वजह कुछ नहीं होती, पर फिर भी मन व्याकुल हो जाता। तो महीनों से उनका मन व्याकुल था, उदासी की कोई खास वजह नहीं, कुछ तबीयत ढीली, कुछ आसपास के तनाव और कुछ उनसे टूटने का डर।
खुले आकाश के नीचे भी खुलकर सांस लेने की जगह की कमी, जिस काम में लग लगकर मुक्ति पाना चाहता हूँ, उस काम में हज़ार बाधाएँ कुल ले देकर उदासी के लिए इतनी बड़ी चीज़ नहीं बनती। तो देखो, उदासी का कोई खास वजह नहीं है। सोचो कोई किसी काम पर निकले पर वह काम सफल नहीं हुआ, या थोड़ा तबीयत ढीली मतलब थोड़ी सर्दी जुकाम भी हो जाता है तो तबीयत ठीक नहीं लगता। तो ये छोटे मोटे काम से क्या है, उनका मन बेहद उदास था। फिर भी रात रात नींद नहीं आती। देखो, उदासी की कोई खास वजह नहीं थी, फिर भी लेखक को रात भर नींद नहीं आती थी। दिन ऐसे बीतते हैं जैसे भूतों के सपनों की एक रील पर दूसरी रील चढ़ा दी गई हो और भूतों की आकृतियाँ और डरावनी हो गई। तो रात को क्या उन्हें बिल्कुल नींद नहीं आती थी? रात को वे और मतलब उनका मन और व्याकुल हो जाता था और वे जगे रहते थे। इसलिए कभी कभी तो बड़ी से बड़ी पड़े परेशानी करने वाली बात हो जाती है और कुछ भी परेशानी नहीं होती। उल्टे ऐसा लगता है जो हुआ एक सहज क्रम में हुआ। तो उन्हें लगता है जो भी हुआ, चलो ठीक है, ये होना ही था, ना होना ही कुछ अटपटा होता। और कभी कभी बहुत मामूली सी बातें भी भयंकर चिंता का कारण बन जाती। तो अभी दो तीन रात पहले मेरे एक साथी संगीत का कार्यक्रम सुनने के लिए नौ बजे रात गए। साथ में जाने के लिए मेरे एक चिरंजीव ने और मेरी एक मेहमान महानगरीय वातावरण में पली कन्या ने अनुमति मांगी। शहरों की आजकल की असुरक्षित स्थिति का ध्यान करके इन दोनों को जाने तो नहीं देना चाहता था, पर लड़कों का मन भी तो रखना होता है। कह दिया एक डेढ़ घंटे सुनकर चले आना। तो अब देखो आ, उनके जो पुत्र हैं वे संगीत का कार्यक्रम सुनने जाना चाहते थे, इसीलिए उनके घर एक मेहमान भी आई हुई थी लड़की। तो वे कहते हैं देखो मन तो नहीं था कि पुत्र को भेजे, ऊपर से लड़की भी साथ है, मगर फिर भी क्या करते हैं वे कहते हैं ठीक है जाओ, अगर ना करते तो बच्चे नाराज हो जाते, तो कहते जाओ मगर एक डेढ़ घंटा संगीत का कार्यक्रम देखकर लौट आना। रात के बारह बजे लोग नहीं लौटे। तो क्या है, दस बजे तक उन्होंने सोचा था, टाइमिंग दिया था कि दस बजे तक लौट आना, मगर रात के बारह बज गए, मेहमान लड़की और उनका पुत्र नहीं लौटे। अब जब नहीं लौटे तो गृहिणी बहुत उद्विग्न हुई, मतलब पत्नी जो है उन बच्चों बच्चे की जो माँ है वह बहुत उद्विग्न हो गई, भाई बेटा क्यों नहीं लौटा अभी तक, मेहमान भी नहीं लौटी, काफी चिंतित हो गई। अब लेखक के ऊपर क्या है, झल्लाने लगी, चिल्लाने लगी, साथ में गए मित्र पर नाराज होने के लिए संकल्प बोलने लगी। अब उनके साथ मतलब पुत्र और मेहमान लड़की तो गई थी, साथ में एक उनका उनके दोस्त भी गए थे।
तो उनके ऊपर नाराज होने लगी, भाई वो क्यों बच्चों को लेकर गए। इतने में जोर से बारिश हो गई। तो रात के बारह बजे क्या है, तेज बारिश शुरू हो जाती है। छत से बिस्तर समेट कर कमरे में आए, गृहिणी को समझाया बारिश थमेगी, आ जाएंगे, संगीत में मन लग जाता है। तो पति क्या करते, पत्नी को यही समझाते, भाई बारिश हो रही है, बारिश थम जाएगी तो लौट आएंगे। और फिर बच्चों का मन शायद संगीत में लग गया होगा, आ, तो इसमें चिंता की कोई बात नहीं, आप जाकर सो जाइए। तो उठने की तबीयत नहीं होती, तुम सो, ऐसे बच्चे नहीं हैं, हमारे बच्चे ऐसे नहीं हैं, ठीक लौट आएंगे। पत्नी किसी तरह शांत होकर सो गई। तो पत्नी जाकर सो जाती है, पर मैं आकुल हो उठा, पर लेखक को नींद नहीं आती, उनका मन व्याकुल हो जाता है। बारिश निकल गई, मतलब बारिश थम गई, पर वे लोग नहीं लौटे। बरामदे में कुर्सी लगाए राह जोहने लगे। तो अब उसको लाइन को अंडरलाइन करो, बरामदे में कुर्सी लगाकर राह जोहने लगा। अब लेखक क्या करते, बरामदे में क्या करते, कुर्सी लेकर बैठ जाते हैं और उनकी राह देखने लगते। दूर कोई भी आहट होती तो उद, उद्ग्र होकर फाटक की ओर देखने लगते। उद्विग्न होकर क्या करते, गेट की ओर देखते। बाहर कोई भी शब्द होता था तो वे सोचते थे शायद बच्चे आ गए हैं। दूर तक नजर डालते पर कोई नजर नहीं आता। रह रह कर बिजली चमक जाती थी और सड़क दिख जाती थी, पर सामने की सड़क पर कोई रिक्शा नहीं, कोई चिरई का पूत नहीं। एकाएक कई दिनों से मन में उमड़ती घुमड़ती पंक्तियां गूंज गई। तो इस प्रकार कई घंटे बीत गए, रास्ते पर राह पर क्या है नजर दौड़ाते रहते हैं, पर उन्हें दूर दूर तक, जब बिजली चमकती थी तो बहुत दूर तक रास्ता दिखाई देता था, मगर क्या है कुछ भी नजर नहीं आता था। और तब उनका मन क्या हो जाता था, बहुत उद्विग्न हो जाता था। और तब उन्हें उनके मन में एक पंक्ति जो है उमड़ने घुमड़ने लगती है, और वह पंक्ति है, देखो, मोरे राम का भीजे मुकुटवा, लक्ष्मण के पटुकवा, मोरी सीता के भीजे सेनुरवा, ता राम घर लौटही। अर्थात मेरे राम का मुकुट भीग रहा होगा, लक्ष्मण का दुपट्टा भीग रहा होगा, मेरे सीता का क्या है सिंदूर, मांग का सिंदूर भीग रहा होगा, और मेरे राम घर लौट आते। अगर राम लौट आते तो क्या है, मन में दुश्चिंता नहीं होती। आशा करती हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। बाकी मैं आपको अगले पार्ट में पढ़ाऊंगी।